नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oppo A sixteen mobile में आप यहाँ पे home screen की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। home screen आपका ये है और लॉक स्क्रीन, तो यहाँ पे दोनों की सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप होम एंड लॉक स्क्रीन पे क्लिक कर लेंगे। आपकी पूरी home screen और लॉक स्क्रीन दोनों की सेटिंग होती है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहला जो ऑप्शन होता है कि home screen मोड, तो यहाँ पे आपको कैसा रखना है, जो नीचे से स्लाइड करके ड्रॉर आ जाते हैं जिसमें एप्लीकेशन होती है, तो वो ड्रॉर मोड होता है। आप इसे ऑन रहने देंगे। सिंपल मोड कर देंगे तो आपकी स्क्रीन पे ही सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे, तो स्टैंडर्ड कर देंगे तो थोड़े खुले खुले आपकी स्क्रीन पे ही सारे एप्लीकेशन रहते हैं, लेकिन ड्रॉर मोड कर देंगे तो अच्छा रहता है। और इन यूज़ पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, ऐसे ड्रॉर मोड होता है ये। और अब आपको क्या करना है, वापस से पहले मैं उस पेज पे जाऊंगी। अब यहाँ पे आइकन पुल डाउन गेस्चर का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ से आप वन हैंड मोड का यूज़ कर सकते हैं, ताकि अगर ये जैसे कि ऑन कर देंगे ना और यहाँ पे अपना फ़ोन बैक करेंगे, home screen पे रहेंगे, तो यहाँ से आप इसको ऐसे करेंगे, इस टाइप से कुछ होता है। तो यहाँ पे आपकी स्क्रीन जो है छोटी हो जाती है, श्रिंक हो जाती है और यहीं पे आपकी पूरी एप्लीकेशन आ जाती है और यहीं से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप से ये वाला ऑप्शन होता है पुल डाउन का। और ये आइकन ऑटोफिल होता है, अगर आप इसे ऑन कर देंगे ना तो क्या होता है कि जो एप्लीकेशन यहाँ से मैंने हटाई है और ये यहाँ से जगह बच गई है ना, तो ये अपने आप ही अपना स्पेस भर लेता है। आपको यहाँ खुले खुले और अलग अलग एप्लीकेशन नहीं देखने को मिलते हैं, अपने आप ही ये एडजस्ट हो जाते हैं। और home screen layout का ऑप्शन ये होता है कि यहाँ पे आपकी जो आइकन्स हैं एक दो तीन चार ऐसे आने चाहिए, या फिर आप इसको बढ़ा सकते हैं, पाँच कर लेंगे तो यहाँ पे एक लाइन में पाँच आएंगे, ठीक है। इस टाइप से आप यहाँ पे इसको घटा बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे इसका लेआउट चेंज कर सकते हैं। home screen lock का ऑप्शन ये होता है कि यहाँ से जैसे कि के कोई भी एप्लीकेशन आप टच करके मूव कर देते हैं, इधर से उधर रख देते हैं, तो इसको लॉक करने से एप्लीकेशन मूव नहीं होंगी इधर उधर। तो अब फिलहाल के लिए मैं ऑफ़ कर देती हूँ। Swipe down on lock lock screen को आप यहाँ पे ऑन करके यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉर ऑन कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपका सर्च बार आना चाहिए या नोटिफिकेशंस आने चाहिए, तो मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पे शो ऐप सजेशन, ये एप्लीकेशन जो सजेस्ट करता है ना कि आप ये वाला डाउनलोड कर लीजिए या ये आपने अभी चलाया था, ये ज़्यादा यूज़ किया था, तो वही एप्लीकेशन बार बार शो होते हैं, तो इसको आप ऑफ रहने देंगे। और add app on home screen, ये वाला ऑप्शन आप ऑन रहने देंगे ताकि आप अगर एप्लीकेशन आप यूज़ करते हैं, मतलब डाउनलोड करते हैं, तो यहाँ पे ऐड नहीं होता। कई लोगों का डाउनलोड तो कर लेते हैं, वो खाली यहाँ ऐड होता है, यहाँ नहीं होता। तो ये वाला ऑप्शन ऑन करने से ना home screen पे भी ऐड हो जाता है।
और इसके बाद यहाँ पे app startup and closing animation आपका कैस कैसा होना चाहिए, मतलब एप्लीकेशन कितनी जल्दी ओपन होना चाहिए, कितनी जल्दी क्लोज होना चाहिए, तो फास्ट, मीडियम या फिर स्लो, तो ये आप देख लेंगे। तो मैं फास्ट रहने दूँगी। और इतना करने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और double tap to turn on screen का ऑप्शन है ये, जैसे कि डबल टैप करने से आपकी स्क्रीन की लाइट ऑन हो जाती है इस टाइप से। तो ये ऑप्शन है वो, अगर ये ऑन रहेगा तब ये काम करेगा। और यहाँ पे लॉक स्क्रीन मैगजीन आ जाती है, आप इस पर क्लिक करके अपने जो मैगजीन है वो ऑन करके अलग अलग जो पिक्चर्स हैं वो लगा सकते हैं, जिसे ऑटो चेंज वॉलपेपर भी कहते हैं। अलग अलग इंटरनेट पे जो अवेलेबल होती है ना, हमेशा स्क्रीन ऑन करने पे वो आपको अवेलेबल देखने को मिलती है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा home screen की और लॉक स्क्रीन की। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।